हेलो क्लास सिक्स, आज आप मैथ में स्टडी करेंगे एक्सरसाइज 4.1। तो यहाँ देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, using the number line find the integers basis. आपको नंबर लाइन का यूज करके क्या करना है, Integers बताना है। तो कह रहा है six more than minus two, तो आपके पास एक नंबर लाइन होनी चाहिए ऐसे। देखिए मैंने नंबर लाइन बना ली, थोड़ी बड़ी बनाई है ताकि अदर क्वेश्चन भी हो जाए, आपको इससे छोटी करनी है। तो कितना कह रहा है, six more than minus two, तो आप माइनस टू सर्च करिए नंबर लाइन पे, कहाँ है, यहाँ पे है। ओके, और क्या कह रहा है, सिक्स मोर कह रहा है, तो आगे आपको सिक्स स्टेप जाना है। तो इसके राइट साइड में one two three four five six, तो कहाँ पे आप पहुंच गए, फोर पर। तो आप ये ऐसे यहाँ पे एरो भी कर दीजिएगा, कहाँ पहुंच गए, फोर। तो आपको लिख देना है बस डायरेक्टली क्वेश्चन नोट करके राइट कर देना है, six more than question write करना है, माइनस टू इक्वल टू कहाँ पे आप पहुंचे थे, फोर पे। ओके, समझ में आया। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा था सिक्स लेस देन थ्री, तो मैंने पहले से क्वेश्चन राइट कर लिया। तो आप कहाँ पे सिक्स लेस देन थ्री, तो थ्री से, तो थ्री कहाँ है, यहाँ पे, इससे सिक्स लेस यानी सिक्स स्टेप आपको लेफ्ट साइड में जाना है, one two three four five six, कहाँ पहुंच रहे हैं, माइनस थ्री पर। तो आपको क्या राइट कर देना है, माइनस थ्री। ओके, नहीं समझ में आया, चलते नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं आपको। मैंने क्वेश्चन राइट कर दिया है, फाइव लेस देन टू, तो फाइव कहाँ पे है, राइट साइड मिलेगा जीरो के, इससे सॉरी टू, टू से टू आपका ये यहाँ पे है, इससे फाइव लेस करना है, तो फाइव स्टेप आपको लेफ्ट साइड में जाना है, वन टू थ्री फोर और फाइव, कहाँ पहुंच गए आप, माइनस थ्री पे, तो कितना राइट कर देंगे, माइनस थ्री। ऐसे क्वेश्चन नंबर फोर देखिए कैसे होगा, ten more than minus five, तो माइनस फाइव ये आपका यहाँ पे है जीरो के लेफ्ट साइड में, तो आपको मोर करना है, तो मोर के लिए आपको राइट साइड में जाना पड़ेगा, कितना, टेन, तो टेन स्टेप आप आगे जाइए, one two three four five six seven eight nine ten, कहाँ पहुंच रहे हैं आप, फाइव पर पहुंच रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे आप ऐसे एरो करिएगा और यहाँ इक्वल टू कितना राइट कर दीजिएगा, फाइव। ओके स्टूडेंट्स, देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू है आपका find the absolute value of. तो एब्सोल्यूट वैल्यू के लिए क्या ऐसी राइट कर दीजिए question, absolute value of minus eighteen equal to, आप ऐसा एक साइन बनाइएगा, मॉड इसको मैं कहता हूँ, ओके, मॉड माइनस एटीन, और जब आप इससे बाहर निकालेंगे तो इसका साइन क्या हो जाएगा, प्लस। लेकिन अगर ये प्लस में भी रहता है, जैसे क्वेश्चन नंबर ये आपका सेकंड वाला है, तब पर भी इसकी वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव ही होगी। ओके, देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है। कह रहा है write the following integers in increasing order. Increasing का मतलब असेंडिंग, तो आपको बड़े ऑर्डर में, बढ़ते हुए ऑर्डर में राइट करना है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री पहले नंबर्स नोट कर लेते हैं। क्वेश्चन मैंने यहाँ पे नोट कर लिया। तो यहाँ सबसे छोटा क्या होगा, तो सबसे छोटे में क्या हो सकता है, निगेटिव नंबर्स जो होंगे वही छोटे होंगे। तो निगेटिव में यहाँ देखिए टू नंबर है, माइनस ट्वेल्व और माइनस नाइन, तो माइनस ट्वेल्व आपका सबसे छोटा हो जाएगा। ओके, माइनस ट्वेल्व देन आपका हो जाएगा, और ये साइन भी यूज कर दीजिएगा, माइनस नाइन। अब पॉजिटिव वाले में आप स्टार्टिंग चलेंगे जीरो। ओके, पॉजिटिव में क्या होता है, जो छोटा हो, आपको दिखता है वही छोटा होता है, लेकिन निगेटिव में अगर है तो जो बड़ा दिख रहा होगा वो आपका छोटा होता है। ओके, क्योंकि निगेटिव साइन लगाने से क्या होती है, उसकी वैल्यू और भी कम हो जाती है। तो जीरो, देन आपका सिक्स है, देन सेवन, देन आपका एट। ओके, ऐसी क्वेश्चन नंबर आप सेकंड भी कर सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, माइनस टू है, जीरो है, सिक्स है, माइनस फोर, टेन है और माइनस टेन। तो पहले निगेटिव नंबर्स आप सर्च कर लीजिए। निगेटिव नंबर ये वन, टू और ये आपका थ्री। तो सबसे पहले आप क्या राइट करेंगे, minus ten, then minus four, then minus two, then आप क्या राइट करेंगे, जीरो, देन आपका हो जाएगा सिक्स और देन आपका हो जाएगा टेन। ओके स्टूडेंट्स, और यही क्वेश्चन नंबर फोर है। तो फोर को आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है। ओके, डिक्रीजिंग, इंक्रीजिंग का अपोजिट क्या होता है, डिक्रीजिंग, यानी घटता हुआ क्रम, बड़े से छोटा आपको राइट करना है। तो पहले से इरेज कर देते हैं हम। तो इरेज भी कर दिया और मैंने क्वेश्चन भी नोट कर दिया, और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर मैंने टू नोट किया है। ओके, वन वाला काफी इजी लग रहा था। तो आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर, तो डिक्रीजिंग के लिए क्या, बड़े से छोटा, तो बड़ा क्या होता है, पॉजिटिव वाले नंबर होंगे। तो देखते हैं पॉजिटिव वाले कौन कौन से हैं, ट्वेल्व है, जीरो है, बस यही दो नंबर है यहाँ पे। यस, तो पहले इन दोनों में देखिए क्या हो जाए ग्रेटर, ट्वेल्व आपका ग्रेटर होगा और साइन यहाँ पे उल्टा बनाते हैं। ओके, और यहाँ पे फिर डिसेंडिंग ऑर्डर, अगर ये सिंबल अगर आप यूज करते हैं तो फिर डिसेंडिंग ऑर्डर लिखने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि सिंबल ही शो कर देता है। ओके, देन आप क्या राइट करेंगे, जीरो। अब उसके बाद क्या आपको निगेटिव नंबर्स, तो निगेटिव नंबर्स फोर बचे आपके, वन टू थ्री और फोर। तो इसमें देखिए जो छोटा दिख रहा होगा वो बड़ा होगा, तो छोटा क्या दिख रहा है आपको, माइनस वन। तो पहले आप माइनस वन राइट करेंगे, देन आप माइनस सेवन राइट करेंगे, देन आप minus thirty two and last में आप राइट करेंगे minus one two one. Okay students, ऐसे आप मेरे ख्याल से कर सकते हैं। अगर कोई फिर भी प्रॉब्लम्स होती तो कमेंट बॉक्स में जाके आप राइट करिएगा, तो मैं बता सकता हूँ। ओके।